Workplace एक ऐसी जगह होती है जहां पर हम अपने अपने घर से भी ज़्यादा वक्त बिताते हैं और जाहिर सी बात है कि जब हम इतना समय वहां पर बिताते हैं तो वहां पर हमारे कुछ एक रिश्ते भी बनते हैं। अब इन रिलेशंस को, इन रिश्तों को कैसे हम मजबूत कर सकते हैं, कैसे और भी स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, कॉर्डियल कर सकते हैं, ये हमें बताएंगे हमारी expert Manisha Gill. Manisha ji, welcome to the show.
Thank you.
सबसे पहले तो मैं आपसे यही पूछना चाहूंगी कि कैसे हमारे रिश्ते और भी स्ट्रॉन्ग और मजबूत हो सकते हैं हमारे Workplace पर।
Workplace जैसे कहते हैं कि we spend a large number of our hours at the workplace, specially waking hours.
hmm जी।
तो अ, रिश्ते स्ट्रॉन्गर बनाने के लिए एक तो ट्रांसपेरेंसी, ऑनेस्टी की बहुत ज़रूरत है।
हम्म
ऊपर से प्रोफेशनलिज्म मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है।
एग्जैक्टली। हम्म
To be a part of grapevine और gossip in the office is is generally to be avoided.
hmm जी।
और अ, अपने it's very important कि आप अपने जो आपके को-वर्कर्स हैं, कॉलीग्स हैं, उन what drives them, what makes them happy, उन चीज़ों का थोड़ा ख्याल रखें और एक गुड लिसनर होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म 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 एग्जैक्टली, आपने कहा एक गुड लिसनर होना बहुत ज़रूरी है। हमेशा कहते हैं लोग भी कि be a good listener rather than a good speaker. तो patience का क्या रोल है रिश्तों को मजबूत बनाए रखने में?
patience का बहुत बड़ा रोल है रिश्तों को मजबूत बनाने में, क्योंकि अ, जब हम we are all different individuals, तो एक दूसरे को एक्सेप्ट करना without judging each other is very important.
हम्म हम्म हम्म
और रिलेशनशिप्स तभी स्ट्रॉन्गर होती हैं जब हम दूसरे के कुछ वीकनेसेस के साथ पेशेंट हों और उनकी स्ट्रेंथ्स पे ज़्यादा एम्फेसिस करें।
हम्म हम्म बिल्कुल। Exactly, because nobody can be perfect और अपने आप को Perfect समझना भी गलत होता है कहीं ना कहीं, क्योंकि हो सकता है कि अगर आप में कुछ क्वालिटीज़ हैं तो आप में कुछ नेगेटिव क्वालिटीज़ भी हों, तो उनको एक्सेप्ट कीजिए और उसके साथ काम करते जाइए।
Perfect, absolute.
Be very professional in the organisation, जिससे आपके रिश्ते और मजबूत हो सकते हैं। अभी बात करते हैं राजीव से, जिन्होंने हमें कॉल किया है। जी Rajiv, a very good afternoon, बताइए क्या पूछेंगे?
हाँ मैडम, गुड आफ्टरनून मैडम। मेरे को एक चीज़ ये बताइए ना, मैं हैंडीकैप हूँ, तो ये मेरे में ये जो ऑफिसर लोग होते हैं ठीक से behaviour नहीं करते, जैसे कुछ काम के लिए मैं जाता हूँ तो अभी आज नहीं होगा, कल होगा, बाद में आना, तो इस तरह करके तो मैं इनका जो ये मेरे जो सबसे टॉप ऑफिसर होते हैं, क्या मैं इनके इनका कंप्लेन उनके पास कर सकता हूँ या इनके फिर इनको किस तरह मैं इनको इनके साथ पेश करूँ?
हम्म जी। ओके, कैसे डील करें इस केस में कि हैंडीकैप हैं जैसे कि इन्होंने कहा और इनके साथ ठीक से व्यवहार नहीं होता है, अगर ये कहीं पर भी अपना काम लेकर जाते हैं तो क्या कर सकते हैं?
I think he needs to find out कि ये ऐसा uh, उन्हीं के साथ होता है या जनरली जिनके साथ डील कर रहे हैं वो ऐसे ही हैं लोग, उनका इन behaviour.
जी।
दूसरा, अगर उनको लगे कि ज़रूरत है तो उनको कम्युनिकेट करना चाहिए दूसरे इंसान को ये कह के कि भाई आपका मेरी तरफ behaviour ऐसा क्यों है, फाइंड आउट, communication थोड़ा बिल्ड करें उनके साथ।
हम्म जी। हम्म हम्म, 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 हम्म। एग्जैक्टली।
लेकिन अगर उनको कोई सोल्यूशन ना मिल पाए, so it's always good to at least talk to your boss.
हम्म। Okay, मतलब बॉस के साथ डायरेक्टली बात करें और अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व आउट करने की कोशिश करें कि मेरे साथ ऐसा हो रहा है।
बात कर, एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट हो रहा है।
communication की आपने बात की, तो communication कितना इंपॉर्टेंट है रिश्तों को मजबूत रखने के लिए?
communication बहुत ही इम्पोर्टेंट है रिश्तों को मजबूत रखने के लिए, क्योंकि communication के थ्रू ही हम एक दूसरे को एक्सेप्ट करते हैं, वीकनेसेस को मिनिमम पे रखें, उन पे कम फोकस करें और स्ट्रेंथ्स के साथ काम करें।
हम्म। जी। हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और दूसरा, communication जब ऑनेस्ट हो और बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो तो उससे trust बढ़ता है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
Okay, and trust is the basis of all relationships.
Exactly, trust तो होना बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि अ, कुछ लोग होते हैं वीक, कुछ लोग होते हैं स्ट्रांग। जैसे कि मैंने कहा कि कोई भी परफेक्ट नहीं होता अपने काम में। हो सकता है कि किसी में कुछ एक कमियां हो तो किसी में कुछ एक स्ट्रेंथ हो, या फिर वो उस काम को ज़्यादा बेटर तरीके से करे। लेकिन कई बार ये जो कॉम्पिटिशन होता है, हम चाहते हैं कि हेल्दी रहे, लेकिन कई बार ये जेलेसी में भी कन्वर्ट हो जाता है। तो किस तरह से एक तो ये कन्वर्ट होता है और दूसरा इसे कैसे मेंटेन करना चाहिए, मतलब आगे चलकर आपका कॉम्पिटेंसी जेलेसी में ना बदले, इसके लिए क्या कर सकते हैं?
जनरली जो ये जेलेसी, जैसा आपने कहा, फर्स्ट शुरू में कॉम्पिटेंसी होती है और फिर कंपटीशन होता है और फिर जेलेसी बन जाती है।
हम्म। जी।
फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आपकी कोई अपनी स्ट्रेंथ्स हैं उन पे गर्व करिए, लेकिन don't be proud of them.
हम्म। Exactly.
Okay, vanity is not the not the buzzword.
Hmm, hmm, hmm.
And second thing is, कभी कभार ये uh, uh, जो काइंड ऑफ कंपटीशन है ये जनरेट किया जाता है between two people working together.
जी। hmm, hmm. Ji.
So uh, it could be a boss who's generating it.
Ji.
Okay, so it's it's very important to understand कि ये क्यों हो रहा है and not allow it to take over your life.
जी। चलिए इस पर और बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले हमारे साथ एक कॉलर हैं बॉबी, जिनसे बात करते हैं। जी बॉबी, बताइए क्या पूछेंगे? हेलो बॉबी, आपसे रिक्वेस्ट है अपने टेलीविजन सेट का वॉल्यूम प्लीज स्लो कर लीजिए, उसके बाद बताइए क्या पूछना चाहते हैं आप।
हेलो।
हेलो
हाँ हेलो।
जी बताइए क्या पूछेंगी?
मैं ऐसे जॉब करती थी, मेरे को आज वन ईयर हो गया है। मैं जब जॉब कर रही थी तो वहाँ पे उन्होंने, मेरा काम अच्छा था, वो बहुत खुश हुए।
हम्म।
उन्होंने मेरे सामने ये पेशकश रखी, कहते कि हमें अपने साथ घर ले जाओ और खाना खिलाओ।
ओके।
तो मैंने कहा, मम्मी से पूछा, मैंने कहा मम्मी वो ऐसे कह रहे हैं कि हमारे को अपने घर में खाना खिलाओ। तो मम्मी कहती मैं लाइक नहीं करती कि कोई भी आके यहाँ पे खाना खाए।
जी।
तो जब मैंने उनसे मना किया तो उन्होंने मेरे मेरे को मतलब टॉर्चर किया कि अब तुम काम छोड़ के यहाँ से चली जाओ।
ओके।
तो फिर मैंने कहा मैं बॉस से मिलना चाहती हूँ। जो मेरे कुलीग थे उन्होंने मेरे को बॉस से नहीं मिलने दिया और जो मेरे सर्टिफिकेट रखे वो नहीं देने से इनकार कर दिया।
हम्म।
और वहाँ पे जो एक लेडी काम करती थी वो कहती तुम ज़्यादा ऑफिस संभाल सकती हो, तुमसे ज़्यादा तो हम संभाल सकते हैं। तो मैं एकदम बेहद डर गई।
हम्म।
तो मैं उसके बाद मैंने फिर मैं गई नहीं वहाँ पर, क्योंकि मेरे को डर लगा। कहते आइंदा तुम यहाँ आओगी तो हम तुम्हारे साथ ये कर देंगे वो कर देंगे।
हम्म। हम्म।
पहले खूब काम करवाया, खूब उन्होंने तारीफें की और काम काफी किया मैंने।
उसके बाद उन्होंने फिर मेरे को मतलब काफ़ी तंग किया था, कहते जब तक तुम हमारे साथ खाना नहीं खाओगी या हमारे साथ ये नहीं करोगी, तो फिर मैं परेशान हो गई।
हम्म हम्म हम्म। ओके।
मैं इतनी मतलब स्ट्रेस हो गई कि मुझसे काम नहीं हो पा रहा था और मैं सोच नहीं पा रही थी मैं क्या करूँ। तो मैं एक साल हो गया मैं क्या करूँ, क्योंकि मैंने आज मेहनत की है और मुझे आज ये फील होता है कि मैं करूँ तो करूँ क्या।
ओके। जी।
घर।
सबसे पहले तो बॉबी आपसे ये कहना चाहूँगी कि please don't be scared of anyone, किसी भी बात का डर अपने मन में मत रखिए। और उसके बाद जो इनका सवाल है बहुत ही आ, मतलब कोलीग्स ने पर्सनल होने की कोशिश की और उन्होंने मना किया, मतलब बिकॉज मुझे लगता है कि ये प्रोफेशनल रिलेशंस ही चाहती थी या फिर इनकी फैमिली नहीं चाहती थी कि घर पर आके कोई भी पर्सनल रिलेशंस हो। तो क्या कर सकती हैं ये इस केस में?
देखिए अ, उन्होंने ट्राई किया, जैसे मैंने क- उन्होंने कहा कि बॉस से बात करने की कोशिश करी, बट उनको अपॉर्चुनिटी नहीं दी गई।
हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म।
ओके, इट्स इम्पोर्टेंट कि वो अ, कोशिश करती।
हम्म।
ओके, अ, एक तो उनको सपोर्ट सिस्टम की ज़रूरत थी इस समय।
हम्म।
अ, अगर कोई ऐसे लोग जिनको वो trust कर सकती थी, उनसे थोड़े म, अ, सलाह मशवरा करती तो शायद कुछ सॉल्यूशंस और आ जाते।
जी। जी। हम्म।
दूसरा, there is always someone beyond the boss, you can write a letter to him.
Exactly.
Okay, you can write a letter to your boss. There are other ways of dealing.
hmm hmm hmm.
डरने से आज तक कोई सोल्यूशन नहीं आया है।
हम्म। इनफैक्ट मेल्स के थ्रू भी आप बातचीत कर सकते हैं if you can not talk to him directly, right?
Absolutely, directly to him.
Hmm.
And uh, बाकी uh, if if it got so frightening, there was need, she could have gone to an expert to take help.
Hmm. Okay.
मुझे ऐसे लगा जैसे वो बिल्कुल स्टक हो गई थी।
Hmm hmm hmm.
तो अगर वो किसी एक्सपर्ट से हेल्प लेती हैं, साइकोलॉजिस्ट से, ऑब्वियसली इमोशनली काफ़ी uh, उनके लिए मुश्किल हो रहा था।
एग्जैक्टली.
तो फाइनली जो इतना उनको नौकरी छोड़नी पड़ी, वो डर गई।
Hmm hmm hmm.
So take help from people, make a support system, and uh, as much as you can try, you can continue to write to people, your bosses.
Hmm hmm hmm. ji.
There are other ways of trying to meet them. Ask them if they can come in.
हम्म, क्योंकि आपको किस तरह की प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही है, एटलीस्ट उनका पता जब चल जाएगा तो हो सकता है कि इनके जो बॉस हैं इनकी बात को समझने की कोशिश करेंगे।
Absolutely. Your boss should know that.
बहुत अच्छे से आपने बताया रश्मि जी। अभी आ, हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक कॉल फॉर केयर में, क्योंकि वक्त हो गया एक छोटा सा ब्रेक लेने का। ब्रेक के बाद आपके सामने एक बार फिर से हाजिर होंगे। Workplace पर अपने रिश्तों को मजबूत बनाए रखने के लिए आज हम आपको बता रहे हैं कुछ टिप्स, कुछ पॉइंट ऑफ व्यूज कि आप अपने पॉइंट ऑफ व्यूज अपने बॉसेस के साथ कैसे शेयर कर सकते हैं। और साथ ही साथ बहुत ज़रूरी है कि आप टाइम टू टाइम कुछ एक मीटिंग्स रखें अपने को वर्कर्स के साथ या कोलीग्स के साथ, या फिर कुछ हेल्दी डिस्कशंस आप कर सकते हैं टाइम टू टाइम। तो कैसा रहता है हेल्दी डिस्कशंस करना according to you Manisha ji?
है Healthy discussions बहुत इंटरेस्टिंग होते हैं, पॉइंट ऑफ व्यूज़ मिलते हैं, जहाँ पे मिलते हैं वहाँ पे ज़्यादा फ्रेंडशिप हो जाती है।
जी। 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 हम्म हम्म।
ठीक है, आपको नए दोस्त मिलते हैं at work, and the more you understand each other, the more working together becomes easier.
hmm hmm. Hmm.
Because जब आप डिस्कशंस करते हैं तो what motivates a particular person आपको समझ आता है।
हम्म।
सपोजिंग किसी को अप्रिसिएशन उसका लाइफ का मोटिवेशन हो।
हम्म।
तो next time when you are working with that person you appreciate if there he or she is आपको क्या expect absolutely
हम्म। hmm, क्योंकि आपको पता चल जाता है कि सामने वाला क्या एक्सपेक्ट कर रहा है और साथ-साथ वो क्या चाहता है आपसे। जैसे कि बॉबी जी ने हमें सवाल किया था, लेकिन अ, मुझे लगा कहीं न कहीं कि उनके सवाल में ये था कि उन्हें हैरेस किया जा रहा था बाय द कोलीग्स ओनली। तो हैरेसमेंट जब होती है Workplace पर, काम करना ऑफ कोर्स मुश्किल हो जाता है और उनके लिए भी ये सिचुएशन आई कि उन्होंने जॉब छोड़ दी।
agree.
तो इस सिचुएशन में कैसे डील करना चाहिए?
हैरेसमेंट आजकल अनफॉर्चुनेटली काफ़ी कॉमन हो गया है, be it by colleagues or be it by uh, people around at the office.
हुँ। हुँ। hmm.
But uh, first of all, very important thing is that you have to believe that you're right.
Exactly.
Whatever you're doing, whatever you're uh, you're being harassed for, if you think that you're right, believe in that.
hmm. hmm. Hmm.
Okay. Second, they should you should be able to create a system while at work uh, so that जब आप किसी प्रॉब्लम में हो तो there are people who are trustworthy.
हुँ। Ji.
Okay, you can turn to them. Maybe they can come up with solutions which you have not thought of because you're so emotionally stuck at that time.
Exactly.
And uh, if you have superiors, there are ways of one of being able to contact them.
hmm.
If it's a boss, go ahead, feel free, uh, tell them about your problems, okay, and I'm sure they will help you.
hmm, hmm, hmm. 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 आपने बात की कि कुछ एक ऐसे लोग होते हैं जो ट्रस्टवर्दी होते हैं जो आपको लगता है, लेकिन कई बार मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि हम ये पता ही नहीं लगा पाते कि कौन हमारे पीछे बैकबाइटिंग कर रहा होगा या कौन हमारे पीछे पॉलिटिक्स खेल सकता है या कौन हमारे पीछे किसी भी तरह का कोई गेम खेल सकता है और कौन हमारे लिए ट्रस्टवर्दी है, मतलब कौन हमारा फ्रेंड है कौन नहीं, इसका पता कैसे लगाया जा सकता है?
Uh, this is time लगता है एक तो, ओके, आप आज मिले और कल अपने दुनिया की uh, अपने मन की सारी बातें उनसे शेयर ना करें।
जी। हुँ। जी।
Over time you will find at work place जिनके साथ आपके थॉट्स, जिनके साथ आपकी feelings, जिनके साथ आपके uh, जो डिज़ायर्स हैं लाइफ के, एम्बिशंस हैं, वो अगर मैच करते हैं, generally you are able to find that out over time.
हुँ। जी। हुँ। हुँ। ji. मतलब किससे आपकी सोच मिलती है, किससे नहीं, आपको खुद ही एक सिक्स्थ सेंस होती है, उससे पता चल जाता है।
सोच मिलती है, एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली।
राइट।
और uh, जिनके साथ आपकी मिलती है, then the more you keep in touch with them, you will realize that these are trustworthy people.
hmm. hmm. Ji.
And it's very important to understand that at work there is no need to talk about your personal problems with everyone. You should be able to trust the person you're sharing with, because, uh, well, there is competition and people will uh, use it against you to get an edge.
Exactly. hmm. hmm. exactly. Hmm, hmm, hmm.
So ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी पर्सनल लाइफ को थोड़ा सा uh, you, you need to separate it from your professional life.
क्योंकि कहीं न कहीं स्वार्थ हमेशा बीच में आ जाता है, क्योंकि मैंने जैसे कहा कि कॉम्पिटिशन जेलसी में बदल जाता है, पता ही नहीं चलता।
आ जाता है।
तो कई बार ये हेल्दी रिलेशंस कब अ, मतलब बिखर के रह जाते हैं, कुछ पता नहीं चलता। आपने कहा कि सुपीरियर्स के साथ हमें डिस्कस करना चाहिए अपना कोई भी प्रॉब्लम हो, लेकिन कई बार होता है कि हमें सुपीरियर्स तक पहुँचने ही नहीं दिया जाता।
हम्म, हम्म।
मेल्स के थ्रू कर सकते हैं बातचीत या कुछ अ, communication कर सकते हैं किसी ऐसे पर्सन से जो directly in contact with the superior हो, लेकिन इसके अलावा और क्या वे हो सकता है अपने सुपीरियर तक पहुँचने का?
जनरली ये एक मेल्स वगैरह तो है ही।
जी।
अ, देखिए, रोक नहीं सकता आपको कोई अगर आप मिलना चाहते हैं।
एग्ज़ैक्टली। हुँ।
ठीक है, हो सकता है जो आप करना चाहती हैं वो थोड़ा मुश्किल हो, बट इम्पॉसिबल नहीं है।
हम्म।
So there's nothing is impossible.
बिल्कुल, nothing is impossible.
So there's no way that you can't meet your superior.
Hmm.
But yes, it, sometimes we have to be sure that even if I meet that person, uh, am I going to get what I'm going to get?
hmm.
Whether I like it or not, I will go and get it, you know.
Hmm, exactly. Hmm, hmm.
So a trust in yourself and your belief is very strong belief is very important.
मतलब you have to be very true with yourself and you have to be very strong in your belief कि आप जो सोच रहे हैं वो ठीक है।
Absolutely. Strong. Absolutely.
मतलब अपना पॉइंट ऑफ व्यू अगर आप अपने बॉस के सामने रखते हैं तो आपको श्योर होना पड़ेगा कि आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
सही है। सही है।
अगर मैं बात करूं बॉसेस के साथ रिलेशनशिप की, तो कई बार होता है कि बॉस के साथ अच्छे रिलेशंस कायम तो हम करना चाहते हैं, लेकिन जाने अनजाने में हो नहीं पाता ऐसा। तो कौन सी ऐसी चीजें होती हैं जो हमें अवॉइड करनी चाहिए while we are dealing with our boss?
Okay. Uh, one thing, uh, communication रखना बॉस से बहुत इम्पोर्टेंट है।
जी। Yes.
It should be uh, transparent.
Hmm hmm.
Okay. Uh, sometimes it's believed that boss is always right.
Ji.
Okay. Now, when the boss is always right, uh, sometimes when we feel that the boss is right now wrong, it's okay to express yourself, but at the end of the day, I'm sure the boss has much more experience than you would have, and he will do whatever is in the good of the organization.
ji. hmm hmm. ji. hmm. Hmm hmm hmm.
So, um, well, we just have to agree at that stage that boss is right.
ji. तो बॉस इज ऑलवेज राइट का फंडा हमें अपनाना चाहिए या नहीं, इसके बारे में बात करेंगे, लेकिन अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। कॉल पके में वक्त हो गया एक बार फिर से एक छोटा सा ब्रेक लेने का। आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए प्रज्ञा, जो आपको मिला है बेहतर आपसे। अब Workplace है यानी कि एक ऑर्गेनाइजेशन है, तो वहाँ पर ऑफ कोर्स सी बात है कि बहुत सारे लोग भी काम करते हैं, बहुत सारे लोग काम करते हैं, तो हो सकता है कि सबका डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू हो, हर कोई अलग नज़रिए से सोचता हो। तो ये भी हो सकता है कि आपको लगता हो आपके बॉस का पॉइंट ऑफ व्यू गलत है, लेकिन क्या आपको ये फंडा अपनाना चाहिए कि बॉस इज ऑलवेज राइट, यानी कि हमारा बॉस हमेशा सही होगा? इसके बारे में बात करेंगे मनीषा गिल के साथ, लेकिन अभी बात करते हैं ममता से, जिन्होंने हमें बनारस से कॉल किया है। तो हेलो ममता, बताइए क्या सवाल है आपका?
हाँ, मुझे इसके बारे में पूछना है कि जो लोग ऑफिस में इस तरह का प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, महिलाओं को परेशान करते हैं या ऐसा कुछ मतलब अजीब तरह से देखते हैं या कुछ, तो ऐसे लोग कुछ साइकिक तो प्रॉब्लम होती ही होगी, तो क्या बचपन से ही उनकी ऐसी नींव पड़ जाती है या वो बचपन से ही लोगों को परेशान करना या टीज करना या ऐसा कुछ है?
जी बताइए। हम्म। जी। जी। हम्म।
वैसे बचपन से ही अगर ऐसा कुछ है तो एक मेंटेलिटी बड़े होकर बन जाती है, उसके बारे में जरा डॉक्टर साहब से जानना था मुझे।
हम्म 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 हम्म। ओके ओके, बहुत अच्छा सवाल है इनका कि क्या बचपन से ही वो लोग ऐसे होते हैं कि मतलब प- किसी को परेशान करना है तो करना ही है, या टेंशन देनी है तो देनी है, या फिर ऑफिस में आकर ऐसा माहौल हो जाता है जिसके जरिए वो ऐसे बन जाते हैं?
Uh, जनरली ऐसे लोग uh, शैतान होते होंगे, ओके, बचपन से हो सकते हैं।
<laughs> बचपन से ही शैतान होते होंगे।
अ, दूसरा अ, ऐसे लोग कई कबार अ, जो दूसरा इंसान है उसके behaviour पे डिपेंड करके भी करते हैं, because you people will treat you the way you let them treat you.
जी। exactly. Hmm.
Okay, कभी कभी ये भी सिचुएशन आती है।
हम्म।
और अ, ऐसे लोगों को या तो उनके काम ख़त्म हो गया है और वो फ्री हैं, और they could be empty minds being devil's workshop, खाली दिमाग शैतान का घर हो सकता है वैसा।
हम्म। हम्म। जी, मतलब खाली दिमाग कहते हैं शैतान का घर होता है, तो हो सकता है ऐसा भी हो।
और ऐसे लोगों के साथ it's it's important that you maintain a very very professional relationship.
Yes.
Keep your distance, draw your boundaries with such people, because if you don't draw your boundaries, they will overstep them.
hmm. Exactly exactly. अब जब तक आप प्रोफेशनल रिलेशंस रखेंगे तब तक आपके रिश्ते मजबूत रहेंगे, लेकिन the bit you are trying to being personal with that person, तो हो सकता है कि आपके रिश्ते थोड़े खराब हो सकते हैं।
आगे।
हम बात कर रहे थे कि बॉस इज ऑलवेज राइट का हमें फंडा अपनाना चाहिए या नहीं, तो आपके हिसाब से ऐसा करना चाहिए या नहीं?
uh, इसमें कहा इट्स एन ओल्ड अडाज जो बहुत सालों से चलता आ रहा है।
जी।
uh, आजकल ये सजेशन होती है कि uh, अगर बॉस कुछ कह रहे हैं और आप डिसएग्री करते हैं, it's always a good idea instead of letting those negative feelings fester inside you, at least express करिए in a fashion which is manageable.
जी। hmm. Hmm.
अगर आप वहाँ जाके उनको बताएंगे अपना point of view, and if the boss still thinks that uh, he, first of all, remember all bosses have gone through your experience and your stage.
hmm. Exactly, हाँ, that's why they are boss.
Yes.
Hmm.
So uh, he will listen to you, he or she will listen to you.
hmm.
They may take your input and they might act a certain way, but remember, they need not agree with you all the time.
hmm. Hmm, hmm, hmm.
But it's important to express yourself, and if it doesn't happen the, the way you exactly want, let it be.
hmm. क्योंकि मुझे लगता है कि बॉस एक ऐसा पर्सन है जिसके ऊपर पूरी ऑर्गेनाइजेशन का भार है, प्रेशर है, तो आपसे ज्यादा वर्क प्रेशर शायद उन पर है, तभी हो सकता है कि कभी-कभी वो आपके पॉइंट ऑफ व्यू को समझना चाहते भी हों पर समझ ना पाते हों।
Absolutely. Absolutely.
लेकिन कई बार हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू जब बॉस को समझाना चाहते हैं तो ऐसा होता है कि बॉस नहीं समझना चाहते, कुछ लोगों को ऐसा लगता है, तो ऐसे सिचुएशन ना आए इसके लिए क्या कर सकते हैं?
पॉइंट ऑफ व्यू अगर आप एक्सप्रेस कर रहे हैं और बॉस बॉस समझ नहीं रहे हैं, one is you you need to express yourself in a fashion that your boss is open to listening to you.
जी। हम्म। Ji.
Okay, कई कई लोग कई बार हम लोग गुस्से में चले जाते हैं, नेगेटिव इमोशंस के साथ जाते हैं, तो remember that is a defeated battle already the moment you go with negative emotions.
hmm. हम्म। जी। hmm. Ji.
So go in a fashion where you are uh, uh, amicable, uh, express yourself with the words, be polite, okay, and uh, listen to his perspective also.
hmm. ji. Hmm.
Okay, he, he, he will also try to tell you why he is taking a certain decision a certain way.
Exactly.
Okay, so you have to be a good listener also. Okay, patience, absolutely, absolutely.
Hmm, मतलब patience plays a very important role in this. चलिए अभी बात करते हैं सुनीता से जिन्होंने फरीदाबाद से हमें कॉल किया है। जी सुनीता बताइए क्या पूछेंगी?
हाँ, Good afternoon ma'am.
A very good afternoon, बताइए।
हाँ, मेरा सवाल ये है, मेरा हस्बैंड थोड़ा सा लिटिल बिट ऑपोजिट सेक्स से जल्दी अट्रैक्ट हो जाते हैं। उनके एज है थर्टी फाइव अम, तो इस तरह से हम लोगों के बीच में थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है और मैं बहुत जल्दी डिप्रेस हो जाती हूँ क्योंकि मैं उनका रिएक्शंस काफ़ी बार देख चुकी हूँ मेरे सामने।
हम्म। ओके। हम्म।
तो मुझे समझ में नहीं आता है कि और मैं पॉजिटिव भी काफ़ी हो गई हूँ कि मुझे हर वक्त इनसिक्योरिटी फीलिंग होती है कि ऑफिस जाके पता नहीं क्या करते हैं और जब तक सामने मैं ऑपोजिट सेक्स से बिहेव करना देखती हूँ तब और डिप्रेस हो जाती हूँ।
ओके, मतलब हम्म, हम्म, हम्म। चलिए, इनका क्वेश्चन थोड़ा हमारे टॉपिक से हटकर है, लेकिन बहुत इमोशनल है मुझे लगता है ये, और डिप्रेस रहने लगी हैं काफ़ी क्योंकि इनके हस्बैंड का जो behaviour है वो ठीक नहीं है, ऑपोजिट सेक्स से बहुत जल्दी अट्रैक्ट हो जाते हैं।
तो।
तो क्या कर सकती हैं इसके लिए?
अ, पहली बात तो है कि she needs to communicate to him, tell him that I feel this a certain way और uh, पता लगाइए कि कितना रियल है आपका जो फियर है, कि रियलिस्टिक होना ज़रूरी है।
hmm. हम्म। जी।
He might of course try to explain by refusing it और whatever, but in the sense that जब तक आप उनको बताएंगी नहीं और उनके साथ डिस्कस नहीं करेंगी कि क्या रीजंस है ऐसा हो रहा है, क्या वो पास्ट में भी ऐसा करते थे, कि क्या वो पर्टिकुलरली अभी कर रहे हैं, ठीक, क्यों कर रहे हैं, ठीक है, और ये ऐसा क्या सोच सकती हैं so that she doesn't feel depressed.
hmm. हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, तो क्यों कर रहे हैं ऐसा? हम्म। hmm.
She needs to be
हाँ, क्योंकि इनसिक्योरिटी कभी-कभी शक की अ, बिना हो जाती है, तो अ, ऐसा ना होने दे, राइट?
absolute एब्सोल्युटली.
तो चलिए, आपको अपने हस्बैंड के साथ कम्युनिकेट करना होगा बैठ के, और अपनी को अपनी प्रॉब्लम्स उनके साथ शेयर करनी होंगी कि आप इस वक्त किस फेज से गुजर रही हैं, तभी शायद आपके हस्बैंड आपको समझने की बेहतर कोशिश कर सकेंगे। तो अभी हम बात कर रहे हैं Relation at Workplace के बारे में। आपने कहा कि बॉस हो सकता है कि कभी-कभी ना समझे बिकॉज वर्क प्रेशर होता है, तो आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू समझाने की कोशिश कीजिए, लेकिन कई बार ये डिस्कशन जो होती है वो आर्ग्यूमेंट्स में बदल जाती है, तो कई बार लोग इम्पेशेंट हो जाते हैं या बॉस को भी पलट के जवाब दे देते हैं। तो आपके हिसाब से ये ठीक है?
किसी को भी वापस जवाब देना is not a sensible thing to do.
Ji.
Okay, they need to first of all be a very very patient listener.
जी।
जब आप बोल रहे हैं तो लोग आपको सुन रहे हैं और जब लोग बोल रहे हैं तो आपका भी कर्तव्य होता है कि आप सुनें।
जी। जी।
Also you need to be able to handle your emotions the most.
Hmm.
If you are getting into a, if you're in a discussion and it is becoming a conflictual discussion, we call something known as time out, कि आप आपस में बता सकते हैं कि अब मुझे गुस्सा आ रहा है या I am not comfortable, and say take 5 or 10 minutes of a break so that even your boss can settle down and so can you.
hmm. hmm. हम्म। हम्म। जी। जी। hmm. hmm, hmm.
Maybe you can go and have a glass of water, okay, or uh, go out, go outside the room.
hmm, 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 hmm. hmm, hmm, hmm. मतलब उस वक्त यहाँ वहां से उठ के चले जाएं और अपने माइंड को काम करने की कोशिश करें, और उसके बारे में मेरे हिसाब से बाद में सोचना बेकार सी बात है, बिकॉज ऑफिस के जो Relation है वो ऑफिस तक ही रहे तो बेटर रहता है।
उठ के चले जाएं, काम करके। एब्सोल्युटली।
तो मनीषा जी, आप यहाँ पर आए, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शो को आपने आगे बढ़ाया, हमें टिप्स दी कि कैसे अपने Relation को स्ट्रॉन्ग करना चाहिए Workplace पर, इसके लिए थैंक यू सो मच।